Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे Sentences बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे वो आसपास कहीं रहता है, मेरे पास पंद्रह सौ के आसपास पैसे हैं, आसपास का माहौल ठीक नहीं था, तुम्हारी आंखों के आसपास कुछ है। ऐसे हिंदी के Sentences जिनमें हम आसपास का यूज़ करते हैं, इनको english में बोलने के लिए हम अराउंड वर्ड का यूज़ करते हैं। अराउंड का मतलब होता है आसपास। अराउंड को लेकर Sentences बनाने का कोई वेल डिफाइंड रूल तो नहीं है, क्योंकि हम इसको अपनी बात के सेंस के अकॉर्डिंग यूज़ करते हैं। मतलब हम जो भी कहना चाहते हैं उसको समझते हुए हम अराउंड का यूज़ करते हैं। लेकिन don't worry, आप जैसे जैसे एग्जाम्पल्स देखते जाएंगे आपको समझ आता जाएगा कि इसको Sentences में कैसे यूज़ करते हैं। तो चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। वो आसपास कहीं रहता है। He lives somewhere around. He lives somewhere around. मेरे पास पंद्रह सौ के आसपास रुपए हैं। I have around rupees fifteen hundred. I have around rupees fifteen hundred. वहाँ आसपास का माहौल ठीक नहीं था। The environment around there was not right. The environment around there was not right. तुम्हारी आंखों के आसपास कुछ है। There is something around your eyes. There is something around your eyes. मेरे आसपास मत आया करो। Don't come around me. Don't come around me. उसके घर के आसपास भीड़ लगी है। There is a crowd around his house. There is a crowd around his house. मैं सात बजे के आसपास घर आ जाऊंगा। I will be home around seven o'clock. I will be home around seven o'clock. मुझे कल सुबह छः बजे के आसपास उठा देना। Wake me up tomorrow morning around six A M. Wake me up tomorrow morning around six A M. वो हर महीने पचास हज़ार रुपये के आसपास कमाता है। He earns around rupees fifty thousand per month. He earns around rupees fifty thousand per month. तुम वहाँ मेरे आसपास रहना। You stay there around me. You stay there around me. आसपास क्या हो रहा है? What is going on around या what's going on around. Teacher के आसपास बच्चों ने भीड़ लगा रखी है। Children have crowded around the teacher. Children have crowded around the teacher. मुझे आसपास से उसकी आवाज़ आई। I heard his voice from around. I heard his voice from around. आज आसपास शांति है। There is peace around today. There is peace around today. अब एक सेंटेंस आपके लिए, खिड़की के आसपास कुछ है, इसको हम english में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।